पहले सम्राट चौधरी इस बात का दावा करते हैं कि उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा भेजे जाएंगे, लेकिन उसके बाद ठीक ऐन वक्त पे उपेंद्र कुशवाहा के नॉमिनेशन की तिथि आगे बढ़ा दी जाती है। क्या है इसके पीछे का कारण? क्या एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा है और क्या उपेंद्र कुशवाहा वाकई राज्यसभा भेजे जाएंगे? अगला तारीख कौन सा है और अगर उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा नहीं भेजे गए तो इसका किस तरीके से भुगतान करना पड़ेगा एनडीए को, इसी के बारे में मैं बातचीत करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मैं आपको बता दूं कि उपेंद्र कुशवाहा जो कि राज्यसभा के लिए नॉमिनेट किए जाने वाले थे, इनका इनके नाम का घोषणा जो है वो स्वयं सम्राट चौधरी जब प्रदेश अध्यक्ष थे उसी दौरान उन्होंने कर दिया था। ये स्पष्ट कर दिया था कि जो दो सीटें हैं उसमें से एक सीट तो उपेंद्र कुशवाहा के लिए कंफर्म है। अब चूंकि उपेंद्र कुशवाहा जो है वो काराकाट से चुनाव हार गए थे, पवन सिंह के ऊपर कहीं ना कहीं इसका बिल फाड़ा गया था और कहा गया था कि पवन सिंह की वजह से काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा हार गए और चूंकि BJP में थे पवन सिंह पहले, लेकिन वो अचानक से बागी हो गए, तो अब डैमेज कंट्रोल करने के लिए और उपेंद्र कुशवाहा को अपने साथ रखने के लिए BJP ने यह वादा किया, घोषणा किया कि उपेंद्र कुशवाहा को राज्यसभा भेजा जाएगा। लेकिन अचानक से एक तिथि दी जाती है कि इस दिन जो है वो उपेंद्र कुशवाहा का नॉमिनेशन होगा। वो तिथि होता है 20 अगस्त को। अब 20 अगस्त को ये सब लोग जो भी उनके फॉलोअर हैं और साथ ही साथ कोरी समाज के वो लोग, कुशवाहा समाज के वो लोग जो उपेंद्र कुशवाहा को अपना नेता मानते हैं, ये कंफर्म हो जाते हैं कि 20 अगस्त को इनका नॉमिनेशन हो जाएगा और नॉमिनेशन हो जाएगा तो ये लगभग तय है कि वो राज्यसभा पहुंच जाएंगे। दो सीटों पे जो है वो चुनाव होने वाला है राज्यसभा के लिए और दोनों सीटों पे ये कंफर्म है कि एनडीए का उम्मीदवार ही जीतेगा, लगभग ये तय है। तो इनके जो समर्थक हैं ये सोचने भी लगते हैं कि इस दिन नॉमिनेशन हो जाएगा और इनके नेता जो है वो राज्यसभा चले भी जाएंगे। लेकिन उससे पहले एक और खबर आती है और ये खबर आती है कि 20 अगस्त को जो है वो अब अपना नॉमिनेशन नहीं करवाने वाले हैं। आखिर इसके पीछे का क्या कारण हो सकता है? क्या एनडीए में सब कुछ ठीक है? क्या एनडीए में कुछ गड़बड़ चल रहा है? या फिर अभी तक किसी भी दूसरे कैंडिडेट का भी नाम अनाउंस नहीं हुआ है? किसी कैंडिडेट का नाम अनाउंस BJP नहीं करी है सिवाय उपेंद्र कुशवाहा का। और उपेंद्र कुशवाहा का एक दिन जो है वो आगे नॉमिनेशन की तारीख बढ़वा देना बहुत सारे सवाल जो है वो खड़ा करता है। अब देख लीजिए, 21 तारीख को उनका नॉमिनेशन का डेट रखा गया है। इस बात की जानकारी उपेंद्र कुशवाहा ने खुद सोशल मीडिया पे आके पोस्ट के जरिए दिया है कि 20 अगस्त को नहीं, अब 21 अगस्त को मेरा नॉमिनेशन होगा। अब जब 21 अगस्त को नॉमिनेशन होगा और ये जो 21 अगस्त है वो नॉमिनेशन की आखिरी तारीख है, मतलब ये अंतिम तारीख है। अगर इस दिन फेल हुआ तो नॉमिनेशन फेल हो जाएगा और अगर ऐसा होता है तो उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि नॉमिनेशन ही नहीं हुआ होगा तो राज्यसभा कैसे जाएंगे। तो इस वजह से कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं BJP के ऊपर, कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं एनडीए नेतृत्व के ऊपर कि क्या वाकई उपेंद्र कुशवाहा को राज्यसभा भेजना है, क्योंकि अगर राज्यसभा भेजना है तो 20 अगस्त में क्या बुराई थी, और अगर नहीं भेजते हैं तो क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप याद कर लीजिए लोकसभा चुनाव 2024, जहां पे कुशवाहा वोटर, तमाम जितने भी कुशवाहा कोईरी वोटर थे वो सब लोग नाराज हो गए थे BJP से, और वो लोग अपने अपने कैंडिडेट का अपने अपने क्षेत्र में चुनाव कर लिया। मतलब जहां उनके जाति के कैंडिडेट थे वहां पे जाके उन्होंने वोट दे दिया, और इसका खामियाजा जो है वो BJP को भुगतना पड़ा था, बहुत बुरे तरीके से भुगतना पड़ा था, वोट शेयर गिर चुका था, और साथ ही साथ 3-4 सीटें जो है वो इस वजह से हाथ से निकल गई क्योंकि कुशवाहा वोटर जो है वो नाराज हो गए थे। तो ये सब कुछ स्पष्ट तौर पे देखा गया था। और चूंकि अभी विधानसभा का चुनाव सर पे है, उससे पहले उपचुनाव भी है, और ऐसे मायने में अगर इस तरीके से राज्यसभा उनको नहीं भेजा जाता है, उपेंद्र कुशवाहा राज्यसभा नहीं पहुंच पाते हैं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं बहुत बड़ा नुकसान एनडीए गठबंधन को झेलना पड़ेगा विधानसभा चुनाव से पहले। हालांकि अब इसके ऊपर एनडीए ने कुछ भी स्पष्ट नहीं किया है, और जब उपेंद्र कुशवाहा इस बात की हामी भर रहे हैं कि 21 अगस्त को उनका नॉमिनेशन होगा, तो हो सकता है कि उनका नॉमिनेशन हो, हो सकता है कि ये कंफर्म न्यूज भी हो कि भाई उनका नॉमिनेशन हो जाए। लेकिन अगर अभी एनडीए इसके ऊपर कुछ नहीं बोला है, एनडीए की तरफ से क्या जवाब आता है, एनडीए की तरफ से क्या रुझान आते हैं, इसके बारे में हम जो भी अपडेट आएगा आप तक जरूर पहुंचाएंगे। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।